सबसे पहले एक नया पेज लेंगे, इसके बाद यहाँ पे एक न्यू पेज, बड़ा पेज ले लेंगे। इसके बाद हम रेक्टेंगल मार्क्यू टूल में जाएंगे। रेक्टेंगल मार्क्यू टूल से पहले एक सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद ऐड टू सिलेक्शन पर रखकर इसे हम क्या करेंगे, दूसरा रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ करा है, इसके बाद यहाँ पे हमने दूसरा रेक्टेंगल ड्रॉ करा है और इसके बाद कंट्रोल बैक स्पेस या ऑल्ट बैक स्पेस से हम क्या करेंगे, इसे कट कर लेंगे। जैसे कि आपको दिखाते हैं, यहाँ पे हमने पहले ये रेक्टेंगल सेलेक्ट करा, इसके बाद यहाँ पे दूसरा रेक्टेंगल सेलेक्ट करा, इसके बाद यहाँ पर हम गए ऐड टू सिलेक्शन में और इसके बाद कंट्रोल बैक स्पेस किया, जिससे यहाँ पे बैकग्राउंड का कलर आ गया। इसके बाद रेक्टेंगल में जाकर इसे अच्छे से यहाँ से हम रेक्टेंगल से सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हम इमेज में जाएंगे, इमेज में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे क्रॉप में, क्रॉप में करके यहाँ पे ये क्रॉप हो जाएगा। कंट्रोल डी करने के बाद यहाँ पे एडिट में डिफाइन पैटर्न करेंगे और इसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे कंट्रोल एन करके एक नया पेज लेंगे, इसके बाद यहाँ से हम ओके कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे डबल क्लिक करके इस लॉक को खोलेंगे, लेयर की लॉक को खोलने के बाद यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, ओके करके एक मैसेज आएगा जिसे हम ओके कर देंगे। इसे हम ओके कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर पैटर्न ओवरली में क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये पैटर्न ओवरली दिखाएगा। इसके बाद अपना पैटर्न ले लेंगे जो हमने सेलेक्ट करके बनाया था डिफाइन पैटर्न। अब स्केल से इसे छोटा कर देंगे। आपको हमारी ये वीडियो।